नमस्कार मित्रूं, सब्सक्राइब कीजिए आपकी दैनिक राशी फल चैनल को, जै सनी देव, दोस्तों स्वागत है आपकी दैनिक राशी फल में आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायत रहने वाला है, आईए जानिये आपकी राशी में आज क्या क्या है शनिवार, 30 दिसंबर 2023 को पॉश महा के कृष्ण पक्ष की तृतिया तिथी है। इस तिथी पर आशलेशा नक्षत्र और विश्कुम्भ योग का सयोग रहेगा। दिन के शुब मुहुर्द की बात करे तो शुकरुवार को अभिजीत मुहुर्द 12 बचकर 2 मिनट से 12 बचकर 44 मिनट तक है। रहुकाल सुबह 9 बचकर 48 मिनट से 11 बचकर 6 मिनट मिनट तक रहेगा। चंद्रमा सिंग राशी में मौजूद रहेंगे। आज का राशिफल 30 दिसमबर 2023 मेश आज का दिन आपके लिए खुश्णुमा रहने वाला है। आपके घर में किसी शुब व मांगलिक कारेक्रम का आयोजन हो सकता है, किसी जरूरी काम को कल पर ना टाले, नहीं तो समस्या हो सकती है। और यदि आपने किसी काम में उसके न्योंगों का उलंगन किया, तो इससे आपका कोई नुकसान होने की पूरी संभावना है। आपकी वानी की सौमेता से घर परिवार में चल रही कला को भी आसानी से दूर कर पाएंगे। यदि आपके स्वास्थ्य में कुछ समस्या चल रही है, तो उसे आप नजरंदाज ना करें और डॉक्टरी परामर्श अवशलें। भाग्यशाली दिशा, उत्तर पश्चिम। भाग्यशाली संख्या, तीन, भाग्यशाली रंग, हलका पीला रंग। व्रिशब कार्यों को बखुबी समय रहते पूरा करेंगे, नहीं तो समस्या हो सकती है। भाग्यशाली दिशा, उत्तर पूर्व, भाग्यशाली संख्या, एक भाग्यशाली रंग, चंदन रंग। विथुन आज का दिन आपके लिए मेहंत और लगन से कम करने के लिए रहेगा। कार्य योजनाओं को आप आगे बढ़ाएंगे और आपको यदि कोई पेट समबंदित समस्या है, तो आप उसमें धील ना दे और यदि कोई समस्या हो, तो उसमें डॉक्तरी परामर्ष अवर्ष लें, आपको निर्णय लेने की क्षमता का पूरा लाभ मिलेगा। यदि आपने किसी से धन उधार लेने का मन बनाया है, तो बिलकुल ना ले, नहीं तो आपको उसे उतार पाना मुश्किल होगा। किसी सरकारी योजना में आप निवेश कर सकते हैं। भाग्यशाली दिशा, उर्व भाग्यशाली संख्या, पाच भाग्यशाली रंग, भूरा रंग, कर्क आज का दिन आपके लिए रचनात्मक कार्य से जुड़कर नाम कमाने के लिए रहेगा, मित्रों के साथ आज आप कुछ समय मौज मस्ती करने में व्यतीत करेंगे, धन संबंधित मामलों में आप सक्रियता बनाए रखें, आप कार्यक्षेतर में अपनी प्रतिभा से आज एक जगा बनाएंगे और व्यवसाय में आपकी योजनाओं को सफलता मिलने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, घूमने फिनने के दोरान आपको कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी, आधुनिक विश्यों में आपकी पूरी रुची रहेगी, भाग्यश आज का दिन आपके लिए अनुकूर परिनाम लेकर आएगा, यदि आपको किसी पैत्रिक संपत्ती संबंधित मामला कानून में चल रहा है, तो उसमें आपको जीत मिलेगी, घरेलू मामलों में आप पहल करने से बचे और किसी को बिना मांगे सलाह ना दें, नहीं तो बाद में समस्या होगी, माता-पिता के आशिरवात से आपका कोई रुका हुआ काम पूरा हो सकता है, आपके भाई के विवा में यदि कोई बाधा आ रही थी, तो उसके लिए आप अपने किसी मित्र से बादचीत कर सकते हैं, आपकी तरक्की की मार्ग में आ रही समस्याएं दू आज का दिन आपके लिए आलस्य को त्याद कर आगे बढ़ाने के लिए रहेगा, ससुराल पक्ष से आपको धन लाब मिलता दिख रहा है, व्यर्थ की चर्चाओं में न पड़े नहीं तो समस्या हो सकती है, कारोबार कर रहे लोग किसी छोटी दूरी की यात्रा पर जा सकत हैं, आपके अंदर प्रेम और स्ने का भाव बना रहेगा, सभी से सामन जस्य और व्यवहार बनाए रखेंगे, कुछ नए संपर्कों से आपको लाब मिलेगा, सामाजिक शेत्रों में कार्यरत लोगों के जन समर्थन में इजाफा होगा, आप किसी काम को हडबडाहट में न करें, नहीं तो आप से कोई गलती हो सकती है, भाग्यशाली दिशा, पश्चिन, भाग्यशाली संख्या, नो, भाग्यशाली रंग, नीला रंग, तुला, आज का दिन आपके लिए धंधान्य में व्रिद्धी लेकर आने वाला है, और आप परिजनों का भरोसा जीतने में क आम्याब रहेंगे, आप यदि किसी का भला सोचेंगे, तो लोग इसे आपका स्वार्थ समझ सकते हैं, आपके घर किसी अतिथी का आगमन हो सकता है, रक्त संबंधी रिष्टों में कोई तनाव की स्थिती उत्पन्न हो सकती है, जिसमें आपको शांत रहना होगा, कार्यक् आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा, आपको नीती नियम पर पूरा ध्यान देना होगा और आपकी सकारात्मकता बढ़ेगी, सभी को साथ लेकर चलने की कोशिश में आप काम्याब रहेंगे, पारिवारिक विश्यों में आपकी रुची बढ़ेग विक्तिगत विश्यों पर आपको पूरा ध्यान देना होगा, पारिवारिक मामलों में आप धील ना दे, नहीं तो समस्या हो सकती है, संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुश खबरी सुनने को मिल सकती है भाग्यशाली दिशा, पूर्व, भाग्यशाली संख्या, दो, भाग्यशाली रंग, सफेद रंग, धनू आज का दिन आपके लिए किसी वाद विवाद में पढ़ने से बचने के लिए रहेगा, व्यावसाइक गलतियों को आपको करने से बचना होगा, करिबियों का साथ और सहयोग आपको भरपूर मिलेगा, आप अपने आवश्शक कार्य को गती दे पाएंगे, किसी काम में उस कोशिश करें, नहीं तो बाद में आपको पच्तावा होगा, किसी कानूनी मामले में आप लापरवाही ना बढ़ते, भाग्यशाली दिशा, दक्षिन, भाग्यशाली संख्या, नो, भाग्यशाली रंग, नीला रंग, मकर, आज का दिन आपके लिए लेंदेन के मामले में स संतुलन बना कर चलेंगे, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, आपके प्रभावशाली परिणाम से आप उच्साहित रहेंगे, आप यदि किसी सरकारी काम में धील देंगे, तो उससे आपको समस्या हो सकती है, आप व्यवसाय की कुछ रुकी हुई योजनाओं की शुरु भाग्यशाली देशा, दक्षिन पश्चिम, भाग्यशाली संख्या, छे, भाग्यशाली रंग, हरा रंग, कुंभ, आज का दिन आपके लिए संपत्ती संबंधित मामले में अच्छा रहने वाला है, शासन प्रशासन के कामों में आपको सावधान रहना होगा, और व्याप पार में आप किसी को साजेदार बनाने से बचे, सबके प्रती समर्थन का भाव रखेंगे, आपको किसी योजना से अच्छा लाब मिलेगा, आप अपनी जिम्मेदारियों को समझेंगे और उन्हें समय रहते पूरा करेंगे, जिससे आपके परिवार के सदस्य भी आप से प्रसन रहेंगे, जो विद्यार्थी विदेश जाकर शिक्षा ग्रहन करना चाते हैं, उन्हें कोई अच्छा अवसर हाथ लग सकता है, भाग्यशाली दिशा उत्तर, भाग्यशाली संख्या, एक भाग्यशाली रंग, पीला रंग, मीन, आज का दिन कारोबार कर रहें पूरा जोर देंगे, आपको किसी लंबी दूरी की यात्रा का जाने का मौका मिलेगा, और आप यदि किसी लक्ष को पकड़ते चलेंगे, तभी वह पूरा होता दिख रहा है, भाग्यशाली दिशा, दक्षिन पूर्व, भाग्यशाली संख्या, नो, भाग्यशाली रंग, नीला रंग, शनिदेव मंत्र जाप, शन शनाश्चराय नमा पाच मिनट, में 108 बार करें, सारी मनोकामना पूर्ण होगी, दैनिक राशिफल में करियर, आर्थिक, पारिवारिक, निजी, प्रोफेशन, व्यापार, प्रेम, विवा, शिक्षा, स्वास्थ्य इन सभी क्षेत के बारे में विस्तार से बताया गया है, इसके अलावा आपकी राह में आने वाली चनौतियों पर भी प्रकाश डाला गया है, विडियो देखने के लिए धन्यवाद अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें